मैं चैलेंज करता हूँ पूरे हिंदुस्तान को पूरे हिंदुस्तान के पतरगारों को पूरे हंदुस्तान के पॉलिटिशन को किस बात का चैलेंज है तो बोलो सबूत दिखाऊंगा यही बाटो चैलेंज को यही कबूल करूँगा आपके चैलेंज को यही कबूल करूँगा यही कबूल करूँगा कहारा सबूत दिखाओ माफी मांगा पूरे हिंदुस्तान के सामने अगर नहीं दिखाया यासिन मरिक को हत्यार उठाते हुए मुझे लाइब स्टोरी बता दो फिल्में नी फिल्में बहुत देखी हैं हमने बार बार हिंदुस्तान को चुलोती मत दो अच्छा यासिर मलिक काम था यार था आपका आपकी हैसियत हिंदुस्तान को चैलेंज करने की वकार हिंदुस्तान को चैलेंज मत करना वकार देख और भाग यासे कौन आई है शान्ती का दूद तुम्हारा यार यासिन मलिक हिंदुस्तान को कभी चैलेंज मत करना ध्यान रखना मैं यह कहना चाहता हूँ कि नरेंदर मौली साब से बोलिए केजडिवाल से बोलिए राखल गर्मी से बोलिए कल खड़े हो जाएजी जो 99% मुसल्मान मारा किया था उसके लिए हम एक फिल्म रहेंगे किसकी हम्मत है आगी यह बोलेगा किसी की हम्मत नी क्यूंकि सबकी सियासत खत्म हो जाएगी जहां इनको यह लगे कि मुसल्मानों को बदनाम करके मुसल्मानों को टेर्रियरिजम के साथ जोड़के इस्लामी टेर्नरिजम का नाम लेके इसकी सियासत कहां तक जाती है उसी कोपर ये लोग खेल रहे हैं और रही फिल्म की बात तो किश्मीरी फाइल्स है मैं आपको बताना चाहतуш हो यहाँस में बोला जी ये जो आमाधि पार्टी के कॉंग्रेस के मितर हैं इनने भी बोला जी हमारे हमको तो फिल्म से प्लकृ बिल्कूल अच्छी बात है फिल्म में सचाही दखाए गई मैं जम्मुक्षमीर का नागरी हूँ, मुझे पता है फिल्म में क्या दखाया गया, फिल्म में तो 99% आप लोगों ने जूट दखाया और मुस्लमानों के खलाफ नफर दखा के आप पुरे हिंदुस्तान में आप एक बड़ी मजोटी को आप एक गठा कर रहे हो, अपनी सिया एक मिनट गुरेजी गुरेजी प्लीज, प्लीज, फो फिर अभी कहेंगे आवाज दबा दी, मैं इसले पूरी बात रखाया, जितों से, क्या मस्धितों से धंकी नहीं दी गए थी, क्या ये जूट था, पूरे कश्मीर घाटी की, पूरे कश्मीर घाटी की विज्री रही थी, कि अपनी बहु बेटियों को छोड़ जाओ, 24 घंटे की मौलत है, क्या ये सच्था या जूट था, मैं आपकी बात का जवाब देता हूँ, मैं चैलेंज करता हूँ, पूरे हिंदुस्तान के पतरगारों को, पूरे हिंदुस्तान के पॉलिटिशन को, हिंदुस्त बोलो किस बात का चैलेंज fact, किस बात का चैलेंज दे रहा हूँ है, हिंदुस्तान के रहा जन्ज दे रहा हूँ, पूरे B Mormt के लोगों को, पूरे बारत के लोगों को चैलेंज दे रहा हूँ, कि एक मंदर मुझे तूटावा बतादो क्श्मीर में एक ऐसी गठना मुझे बतादो जहां मस्जद से यह बोला हो कि क्श्मीरी पड़तू की लड़कियों को रखो और मर्दू को बगादो मुझे लाइफ स्टॉरी बतादो मुझे मुझे प्रूफ के साथ बता दो, फिल्में नी, फिल्में बहुत देखी हैं हमने मस्जितों से जो धंकी दी गई थी वो जूट थी बिलकुल फर्जी है, टेक है और इसको 32 साल में मीडिया में प्रोटोगंडे के साथ डबेट हिस्पा हुई और आप फिल्म बनके उस पर ठपा लगाने की कोशिश हो रही है और सिर्थ मुसलमानों को बंधराम करने की कोशिश हो रही है कश्मीरी पंड़त खुद अपनी मर्जी से विंटर में जया है, जगमान की मर्जी से जगमान ने कहा था कि विंटो ना रहा है, तुम जमू चले जो, डिली चले जो, छे मिने से वाकार, इधर बैटके पाकिस्तान की पैरवी कर रहे हो, मुझे एक बात बताओ, जिस इस्लामिक टेरिजम का जिकर आप कर रहे हो, आप ये कह रहे हो कि अपनी मर्जी से कश्मीरी पंडित जो है, घाटी छोड़ कर चले गए, आप ये कह रहे हो, कश्मीरी हिंदु घाटी छोड़ कर चलेगा अपनी मर्जी से, आप ये कह रहे हो, सुनिये सर, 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 प्लीज, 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 सर, सुनिये, कल मैं आपको एक बात कहूंगा, कल उपर वारा ना करे, चाइना या कोई देश हाके भारत के अपर हमला कर देंगे तो क्या आप भारत छोड़के अमरिका बाग जाओगे? कौन भागा? कौन भागा? अपनी मिट्टी से आपके घर में अगर कतल हो रहा हो तो फिर आप क्या करेंगे? आपकी भाव बेटियों के उपर हिज़त के उप त्यार देखाये हों की गलती थी मुसलमानों को किसने हमारा सर किश्मीरी हिंदू की जान गई थी जूटी थी जो बट्टा कर रहा था जो यासर मलेक जिसे आप अपना घुरू मानते है वो जूट बोर रहा था तो अच्छा यासिन मलेक पॉलिटिकल पार्टी पार्टी का जो स्कार है यासिन मलीक का इतिहास क्या है क्या इतियास है जाइब बारत की सरकार आपकी सरकार है बार बार हिंदुस्तान को चुलोती मत दो जम्मू कश्मीर की मुवमेंट चला रहा है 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 जम्मू आपके चैलेंज को यही कबूल करूँगा रुको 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 चैलेंज को यही कबूल करूँगा यही कबूल करूँगा कहारा सबूत दिखाओ माफी मांगा पूरे हिंदुस्तान के सामने अगर नहीं दिखाया यासिन मरिक को हत्यार उठाते हुए तो यही पूरे हिंदुस्तान से नाफी मांगोंगे की नहीं यासिर मलीक को हत्यार उठाट हो इसके बारे में आप बैठ के तर्वी कर रहे हो यासिर मलीक की और कह रहे हो कि आपको मालूम होगा तर्वी आप कर रहे हो पाकिस्तान ने बताया आपको इसने क्या बोला पाकिस्तान ने बताया था एरस्टाइक जूटी है किसे बताया आपको सब कुछ जूट है ना सब कुछ जूट है ना वो कश्मीरी हिंदू का नरसंगार वो भी जूट जिने मारा गया वो भी जूट एर स्टाइक भी जूट यासिन मलिक का शांती का धूट बनना भी जूट है ना यह सारा जूट है जो मस्धितों से बोला गया वो भी जूट ना दिखाओ यह यह देख वकार देख और भागया से कौन है यह शांती का दूट तुम्हारा यार यासिन मलिक यह फोटो यह देख वकार पाकिस्तानी देख देख वकार अभी बोल रहा है न मुझे यह कौन है बोला सबूत दिखाओ यह सबूत ने यह क्या है यह क्यों कौन यह रहां ताय कौन था कौन था यह आपने ठीक कहा जैसीन मलक उसने हथ्यार उठाया था और उसके बाद पारत की सरकारू नहीं उसको बोला था कि हथ्यार छोड़ो टेबल पर आओ अभी तो बोले कि वह शांती का दूप्था का भूतर उड़ा रहा था मुझे करते एक सबूत दिखाऊ हिंदुस् कि वकर हिंदुस्तान को कभी चैनलिंद् करना ध्यान रखना आद की बोलाना एक सबूत दिखाऊ इस भूत देखो यह लिए देखो अपने यार की तस्वीर देखो यह सबूत बैका चैनलिंज मत करना अजके बाद अब इसको आटाओ प्र मत बोलना कि सबूत दिखाओ चल थेंक यू जाओ पाकिस्तान